ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं गोपा सान्याल। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। महासमुंद और बेमेतरा जिले के दो स्कूलों में बारह बच्चे कोविड पॉजीटिव मिले। दोनों स्कूलों को कुछ दिनों के लिए बंद किया गया। रायपुर में आज से दो दिवसीय वाणिज्य उत्सव का हुआ शुभारंभ। सुकमा जिले में एक माओवादी दंपति ने पुलिस के समक्ष आत्मसमर्पण किया। और अगले 24 घंटों के दौरान सरगुजा, बिलासपुर, दुर्ग और रायपुर संभाग के कुछ स्थानों पर भारी बारिश होने और आकाशीय बिजली गिरने की चेतावनी दी गई। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश में कोरोना संक्रमण के मामलों में उल्लेखनीय कमी आ रही है। कल दर्ज किए गए आंकड़ों के अनुसार कोरोना के सक्रिय मरीजों की संख्या तीन सौ से नीचे पहुंच चुकी है। औसत पॉजीटिविटी दर कम होकर शून्य दशमलव एक छह प्रतिशत रह गई है। कल राज्य के अट्ठाईस में से पंद्रह जिलों में कोरोना संक्रमण का एक भी नया मामला सामने नहीं आया। वहीं प्रदेश में कल कुल अड़तीस नए कोरोना संक्रमित मरीज मिले। इस बीच महासमुंद और बेमेतरा जिले के दो स्कूलों में बारह बच्चे कोरोना पॉजीटिव पाए गए हैं। स्वास्थ्य विभाग की टीम ने बेमेतरा के साजा स्थित शासकीय कन्या हायर सेकेंडरी स्कूल में रैंडम तरीके से नमूनों की जांच की तो सात बालिकाओं की रिपोर्ट पॉजीटिव आई है। स्कूल को 26 सितंबर तक के लिए बंद कर दिया गया है। इसी तरह महासमुंद जिले के शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय बकमा में भी पांच बच्चे पॉजीटिव पाए गए हैं। एहतियात के तौर पर स्कूल को एक हफ्ते के लिए बंद कर दिया गया है। इस बीच छत्तीसगढ़ में कोविड टीकाकरण अभियान जोरशोर से जारी है। कल प्रदेश में करीब पौने चार लाख कोरोना वैक्सीन लगाई गई। इस उपलब्धि पर भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदेव साय ने खुशी जताई है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी ने कोरोना टीकाकरण अभियान को जन अभियान का रूप दे दिया है। वहीं कोरिया जिले में कल से सघन कोरोना टीकाकरण अभियान शुरू किया गया है। शत प्रतिशत टीकाकरण के लक्ष्य के साथ इस अभियान के तहत कल पहले ही दिन करीब ग्यारह हजार टीके लगाए गए। उधर सूरजपुर जिले में बच्चों में वायरल फ्लू की बीमारी तेजी से फैलने की खबरें मिली है। मिली जानकारी के मुताबिक जिला अस्पताल में इस समय वायरल फ्लू से पीड़ित करीब पचपन बच्चों का इलाज चल रहा है। इसे देखते हुए स्वास्थ्य विभाग और जिला प्रशासन द्वारा विशेष एहतियात बरती जा रही है। जिले के मुख्य स्वास्थ्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर आरएस सिंह ने बताया कि सभी बच्चे सर्दी, खांसी और बुखार से पीड़ित हैं। इन बच्चों की कोरोना जांच कराई गई है, लेकिन इनमें से कोई भी बच्चा पॉजीटिव नहीं है। इसी तरह कोरिया जिले में भी बड़ी संख्या में बच्चे सर्दी, खांसी और बुखार की चपेट में आ रहे हैं। इसे देखते हुए स्वास्थ्य विभाग द्वारा चौंतीस बिस्तरों वाला शिशु वार्ड का शुभारंभ किया गया है। संसदीय सचिव अंबिका सिंहदेव ने इस शिशु वार्ड का उद्घाटन किया। अब इस अस्पताल के शिशु वार्ड में साठ बिस्तरों की सुविधा उपलब्ध हो गई है।
आजादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर आज से रायपुर में दो दिवसीय वाणिज्य उत्सव और उद्योग पवेलियन का आयोजन किया जा रहा है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आज इस उत्सव का शुभारंभ किया। इस मौके पर अपने संबोधन में मुख्यमंत्री ने कहा कि छत्तीसगढ़ देश के निर्यात में अहम भागीदारी निभा सकता है। मुख्यमंत्री ने कहा कि छत्तीसगढ़ लैंडलॉक प्रदेश होने के कारण यहां के उत्पादों को बाहर भेजने के लिए एयर कार्गो की सुविधा जरूरी है। उन्होंने बताया कि भारत सरकार से छत्तीसगढ़ में एयर कार्गो की सुविधा उपलब्ध कराने का आग्रह किया गया है। दो दिवसीय इस उत्सव में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उत्पादों की बिक्री और मार्केटिंग के लिए बायर सेलर मीट का आयोजन भी किया गया। छत्तीसगढ़ वाणिज्य और उद्योग विभाग तथा भारत सरकार के विदेश व्यापार महानिदेशालय के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित यह उत्सव कल तक चलेगा। इस बीच मुख्यमंत्री ने गोधन न्याय योजना के तहत आज पशुपालकों को गोबर क्रय की राशि और गोठान समितियों तथा स्व सहायता समूहों को उनके लाभांश की राशि का वितरण किया। रायपुर में आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान उन्होंने पांच करोड़ चौबीस लाख की राशि हितग्राहियों के बैंक खाते में अंतरण किया। प्रदेश की जनसंख्या में अन्य पिछड़ा वर्ग और आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों का सर्वेक्षण करने के लिए गठित क्वांटिफायबल डाटा आयोग आज से बिलासपुर, जांजगीर चांपा और रायगढ़ जिले के दौरे पर है। इस दौरान आयोग के सदस्य अन्य पिछड़ा वर्ग और आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के संगठनों और प्रतिनिधियों के साथ सर्वेक्षण के संबंध में चर्चा करेंगे। गौरतलब है कि राज्य सरकार द्वारा अन्य पिछड़ा वर्ग का आरक्षण प्रतिशत बढ़ाने के मामले में उच्च न्यायालय ने राज्य शासन को क्वांटिफायबल डाटा प्रस्तुत करने के निर्देश दिए हैं। इसी के बाद आयोग का गठन किया गया है। सुकमा जिले में एक माओवादी दंपत्ति ने पुलिस के समक्ष आत्मसमर्पण किया है। इनमें से पुरुष माओवादी केरलापाल एरिया का एलओएस कमांडर था, जबकि उसकी पत्नी माओवादी संगठन में डिप्टी कमांडर के रूप में सक्रिय थी। इन दोनों माओवादियों पर सात लाख रूपए का इनाम घोषित था। इन पर कई बड़ी माओवादी वारदातों में शामिल रहने का आरोप है। इन माओवादियों ने जिला पुलिस अधीक्षक सुनील शर्मा के समक्ष आत्मसमर्पण किया। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं। और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। योग ने हाल के वर्षों में जीवन शैली के हिस्से के रूप में और कल्याणकारी स्वास्थ्य प्रणाली के रूप में दुनिया में अपनी छाप छोड़ी है। हर वर्ष 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। छत्तीसगढ़ में भी योग अभ्यास को बढ़ावा देने के लिए अनेक कदम उठाए जा रहे हैं।
छत्तीसगढ़ योग आयोग ने लोगों में रोग प्रतिरोधक क्षमता और स्वस्थ जीवन शैली को बढ़ावा देने के लिए नगरीय निकायों के साथ ही ग्रामीण क्षेत्रों में योग कक्षाओं और योग शिविरों के आयोजन का निर्णय लिया है। पायलट प्रोजेक्ट के रूप में रायपुर नगर निगम के सभी सत्तर वार्डो में योग कक्षाएं शुरू की जा रही हैं। योग आयोग के अध्यक्ष ज्ञानेश शर्मा ने बताया कि रायपुर नगर निगम क्षेत्र में करीब 100 उद्यान हैं। इनका उपयोग योग अभ्यास कार्यक्रमों के लिए किया जाएगा। यहां योग प्रशिक्षक लोगों को योग अभ्यास कराएंगे। इसके अलावा स्कूलों में भी योग विंग बनाने का प्रस्ताव है। गौरतलब है कि बीते 21 जून को योग दिवस के अवसर पर योग मैराथन का आयोजन किया गया था, जिसमें लोगों ने योग अभ्यास करते हुए अपने वीडियो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपलोड किए थे। कोविड काल के दौरान लोगों ने योग के महत्व को और भी अच्छी तरह से जाना है। योग ने लोगों को कोविड से बचने और खास तौर पर पोस्ट कोविड प्रभावों से उबरने में काफी मदद की है। विकल्प शुक्ला, आकाशवाणी समाचार, रायपुर।
आजादी के अमृत महोत्सव पर आकाशवाणी समाचार स्वाधीनता संग्राम और उसके गौरवशाली इतिहास पर विशेष अमृत महोत्सव क्विज आयोजित कर रहा है। श्रोताओं, ये प्रश्न राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित क्विज के तहत पूछा जाएगा, इसलिए इसका जवाब प्रादेशिक बुलेटिन के क्विज के लिए निर्धारित ईमेल या मोबाइल नंबर के बजाय आज के प्रश्न के बाद बताए जाने वाले व्हाट्सअप नंबर और ईमेल पर भेजना है। अमृत महोत्सव क्विज आकाशवाणी समाचार के साथ का आज का प्रश्न है, पूना समझौता किन दो नेताओं के मध्य हुआ था? श्रोता अपने उत्तर व्हाट्सअप नंबर आठ आठ दो छह पांच चार छह दो छह दो पर या email Amrit Mahotsav quiz at the rate Gmail dot com पर भेजें। एक भाग्यशाली प्रतिभागी को विजेता के रूप में चुना जाएगा और कल के समाचार प्रभात में विजेता के नाम की घोषणा की जाएगी। विजेता को ई प्रमाण पत्र और एक सांकेतिक पुरस्कार दिया जाएगा। इस बीच आजादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रम के तहत नारायणपुर जिले के ग्राम पंचायत पालकी में स्वच्छता अभियान चलाया गया। जिला कलेक्टर धर्मेश साहू की मौजूदगी में स्वच्छता समूहों ने घर घर जाकर कचरा संग्रहण किया। आजादी के अमृत महोत्सव के मौके पर दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे द्वारा भी विभिन्न आयोजन किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में रेलवे सुरक्षा बल रायपुर मंडल द्वारा स्थापना दिवस सप्ताह मनाया जा रहा है। इस अवसर पर महिला यात्रियों की सुरक्षा को लेकर मेरी सहेली कार्यक्रम, ट्रेनों में अवैध रूप से चेन खींचने वालों के खिलाफ कार्रवाई और विशेष स्वच्छता अभियान चलाया जा रहा है। वहीं रेलवे द्वारा मनाए जा रहे स्वच्छता ही सेवा पखवाड़े के तहत हर दिन अलग अलग थीम पर कार्यक्रम हो रहे हैं। आज स्वच्छ रेलगाड़ी थीम पर रायपुर रेलमंडल के स्टेशनों में सफाई की गई। साथ ही रेलवे के अधिकारियों ने सफाई कर्मचारियों को उत्तरदायित्व के प्रति समर्पित भाव से काम करने के लिए उनकी काउंसलिंग की। और अब पेश है मौसम का हाल। अगले 24 घंटों के दौरान सरगुजा, बिलासपुर, दुर्ग और रायपुर संभाग के कुछ स्थानों पर भारी बारिश होने और आकाशीय बिजली गिरने की चेतावनी दी गई है। रायपुर स्थित मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक एक निम्न दाब का क्षेत्र पश्चिम बंगाल और उसके आसपास स्थित है। इसके साथ ही ऊपरी हवा का एक चक्रवाती घेरा भी बना हुआ है। वहीं मानसून द्रोणिका भी सक्रिय है। इसके असर से कल राज्य के अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने या गरज चमक के साथ छींटे पड़ने की संभावना है। और अब कुछ खबरें संक्षेप में।
कबीरधाम जिले में सरकारी नौकरी लगाने के नाम पर करीब साढ़े सात लाख रूपए की ठगी करने के आरोप में पुलिस ने एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। दुर्ग के जिला रोजगार और स्वरोजगार मार्गदर्शन केन्द्र में तेईस सितंबर को निजी क्षेत्र के अस्पताल में अस्सी पदों पर भर्ती के लिए प्लेसमेंट कैम्प का आयोजन किया जाएगा। कोरिया जिले के खड़गवां क्षेत्र स्थित कटकोना गांव में हाथी के हमले में एक ग्रामीण घायल हो गया है। जंगली हाथियों के दल ने ग्रामीणों के घरों में भी तोड़फोड़ की है। अखिल भारतीय सिविल सेवा एथलेटिक्स प्रतियोगिता के लिए राज्य स्तरीय चयन स्पर्धा का आयोजन आज से रायपुर में शुरू हो गया है। कल पंजीयन कराने की अंतिम तिथि है। जांजगीर में आज से तीन दिवसीय राज्य स्तरीय शालेय खेलकूद प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। इस स्पर्धा में राज्य के पांच जोन से खिलाड़ी शामिल हो रहे हैं। यह प्रतियोगिता तेईस सितंबर तक चलेगी। राज्य सरकार ने पंडित रविशंकर शुक्ल सम्मान पुरस्कार के चयन के लिए पच्चीस सितंबर तक आवेदन आमंत्रित किए हैं। राज्य के नर्सिंग महाविद्यालयों में विभिन्न पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए तेईस सितंबर और तीस सितंबर तक आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर भगवान लाल साहनी और सदस्य कौशेन्द्र सिंह कल से चौबीस सितंबर तक छत्तीसगढ़ के दौरे पर रहेंगे। दुर्ग निजामुद्दीन साप्ताहिक सुपरफास्ट स्पेशल ट्रेन 28 सितंबर से शुरू किया जा रहा है। विपरीत दिशा में यह ट्रेन 29 सितंबर को निजामुद्दीन से रवाना होगी। और जगदलपुर पुलिस ने करीब चौंतीस लाख रुपए कीमत का गांजा बरामद किया है। इस मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। और अब अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। महासमुंद और बेमेतरा जिले के दो स्कूलों में बारह बच्चे कोविड पॉजीटिव मिले। दोनों स्कूलों को कुछ दिनों के लिए बंद किया गया। रायपुर में आज से दो दिवसीय वाणिज्य उत्सव का हुआ शुभारंभ। सुकमा जिले में एक माओवादी दंपति ने पुलिस के समक्ष आत्मसमर्पण किया। और अगले 24 घंटों के दौरान सरगुजा, बिलासपुर, दुर्ग और रायपुर संभाग के कुछ स्थानों पर भारी बारिश होने और आकाशीय बिजली गिरने की चेतावनी दी गई। और इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यहीं समाप्त हुआ। नमस्कार।